Hello guys, welcome to the vlog. तो आज का vlog बहुत ही स्पेशल होने वाला है। स्पेशल इसलिए है कि श्रीमती जी की बहुत भारी डिमांड के बाद मुझे अपना फॉर्च्यूनर में जो सेटअप बना रखा है, हमने camping सेटअप बना रखा है, उसको तीसरी बार चेंज करना पड़ा। और क्यों चेंज करना पड़ा, अब ये श्रीमती के मुंह से ही सुने तो ज़्यादा अच्छा होगा।
श्रीमती जी की डिमांड पे नहीं, ये हमारे व्यूअर्स, हमारे सब्सक्राइबर्स, उनका कहना है, उनकी सजेशंस हैं। और ये चीज़ हमने अपनी पुरानी जितनी कैंपिंग्स की हैं उसमें एक्सपीरियंस भी किया है कि कुछ चीज़ें हैं, उन चीज़ों के लिहाज से हमने ये सेटअप को चेंज किया है। तो अब हम बढ़ते हैं आगे और आपको दिखाते हैं वो सरप्राइज़ क्या है,
तो वायु प्रवाह बहुत तेज़ गति से हो रहा है, इसलिए आपको ऑडियो में थोड़ी अगर सरसराहट की आवाज़ सुनाई दे तो उसके लिए हम लोग माफ़ी चाहेंगे। और अभी हम लोग अपना सरप्राइज़ जो है रिवील करने जा रहे हैं।
रिवील करने जा रहे हैं।
और मैं आपको जब पहली झलक आप देखोगे, मैं आपको दिखाने से पहले ये गारंटी दे सकता हूँ कि आप कहोगे वाह क्या बात है। इस बात की गारंटी कोई नहीं दे सकता, बट मैं देता हूँ।
घर वाली फीलिंग आ जाएगी, इसकी गारंटी है।
खोल दो भाई अब। तो one two three, three के साथ ये हमारा थर्ड सेटअप है।
One two three.
और अब आप लोग बताइए कि आपको ये सेटअप कैसा लग रहा है। अच्छा, तो सबसे पहले ये बता दूं मैं आपको, ये जो एक ड्रॉर है, ड्रॉर नहीं, साइड कैबिनेट लगा लो या जो भी है, ये हमारा वो काम करेगा जैसा कि आप लोग बेड साइड जो चीज़ें होती हैं उनको रखने के लिए, लाइक लैंप हो गया या इसका थोड़ा बहुत मेकअप का सामान हो गया, चार्जर्स हो गए, पावर बैंक्स हो गई, जो कि हमें सोते समय गाड़ी से बाहर ना निकलना पड़े और ना ही हमें फ्रंट सीट हो जो उनके ऊपर रखना पड़े।
हाँ, एक्सेस का नहीं, हम्म हम्म
सब कुछ हम लोग यहाँ पे रखें और बहुत ही ज़बरदस्त माहौल बना रहा है। स्पेशली ये जो साइड वाला है, ये किसी ने भी अभी तक इंडिया में बेड के साथ ऐसा सेटअप ऊपर वाली साइड पे तो बिल्कुल नहीं बनाया है।
नहीं बनाया
ये बिल्कुल एक नया है और इसका डिज़ाइनर हम लोगों के अलावा कोई नहीं है, किसी से इंस्पायर नहीं है ये।
और कोई नहीं हो सकता। हाँ,
ये इंस्पायर है सिर्फ इस चीज़ से कि हमारी गाड़ी के हिसाब से जो हेडरूम की प्रॉब्लम आ रही थी वो हम लोगों ने कर दी है सॉल्व।
हम्म हम्म हम्म
अभी आप लोगों को एक एक चीज़ हम दिखाएंगे और इस पर लेट कर भी दिखाएंगे कितनी कंफर्टेबल है। और एक छोटा सा सरप्राइज और है आपके लिए, हमारा सिलेंडर यहाँ होता था, ये सिलेंडर भी हम लोगों ने बेड शीट जो हमारा मतलब गद्दे हैं उनके साथ मैच कर दिया है।
कवर कर दिया,
बड़ा क्यूटू सा लग रहा है, क्यूट नहीं क्यूटू लग रहा है, लग रहा है।
क्यूट लग रहा है, सही बात है। हाँ, और the best part ये है कि जो हमने ये कॉर्नर बनाया है ना, इसका सबसे बड़ा यू एस पी क्या है, क्योंकि जनरली हाइट का U S B, U S P, U S B whatever, मतलब हाँ तो मतलब बेस्ट पार्ट इस कैबिनेट का ये है कि इसकी जो हाइट है वो शीशे को ब्लॉक नहीं करती बिल्कुल,
यू एस बी होता है, क्या होता है U S P? तुम्हें करेक्ट करना जरूरी है नहीं, टांग खींच देगा कोई तुम्हारी। हाँ, मतलब हम लोगों को कोई भी जैसे वो होता है ना, विजिबिलिटी को लेके कोई भी कॉम्प्रोमाइज हम लोगों ने नहीं किया है।
विजिबिलिटी को लेकर के कोई परेशानी नहीं है। हम्म
और बाकी हम लोगों ने अब यहाँ पर आप पूछोगे पूछोगे नहीं, मैं खुद ही आपको दिखाऊंगा।
पहले धीरे धीरे दिखाते हैं हम हम शुरुआत करते हैं पहले अपने किचन सेटअप से, ठीक है। वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि खाने खाए बिना तो आप सरवाइव कर नहीं सकते हो, ठीक है।
अब बात आती है, पहले आपने देखा होगा सबसे पहला जो पुराना था वहाँ था वन टू थ्री इतना था वो।
हम्म
उसके बाद जो किया हमने थोड़ा और लो किया, बट स्टिल हमारी जो हेडरूम की थी प्रॉब्लम वो सॉल्व नहीं हो रही थी।
हम्म हम्म
अब now there is only a single drawer, आप देख सकते हो सिंगल ड्रॉर है, बट सिंगल के अंदर कुछ मल्टी मल्टी सिंगल में नहीं मल्टी सरप्राइजेज है, ठीक है।
हम्म सिंगल के अंदर हमने बहुत कुछ मिंगल किया है। हाँ।
तो अभी ये ओपन करता हूँ मैं। ओपन करते ही सबसे पहले आपको मिलेगा सिंक, ठीक है।
हम्म
और उसके बाद आपको मिलेगी ये खाली स्पेस, जहां पर इसको ऐसे रखते हैं हम, ऐसे बंद करते हैं। यहाँ तक हमारा ये थोड़ा बहुत सामान दिखाओ, पास से आओ, थोड़ा बहुत सामान हमारा ये पड़ा है यहाँ पर, ठीक है।
हम्म हम्म
और उसके बाद आता है the legendary, legendary अच्छा सही शब्द है ना, तो ये आती है हमारी बर्नर,
हाँ, हमारा पुराना ऐतिहासिक बर्नर।
ठीक है। ये बर्नर आता है। और उसके बाद आप अब एक बार इसकी आप लेंथ देख लो और अपने आप कमेंट करके बताना कि इस लेंथ का आपने अगर यूट्यूब पे किसी और मतलब कैंपर camping करने वाले जो है उनके पास देखा हो अगर, तो आप ये हिसाब लगा लो, ये मेरे हाथ खुले हुए हैं, ठीक है, पूरे हाथ खुले हैं।
हम्म हाँ, पूरा
और ये देख लो मैं इसके ऊपर हूँ, इससे आप अंदाज़ा लगा लेना,
इतना लंबा किसी का नहीं है, I don't think so किसी का। हमने तो अभी तक फिलहाल बहुत सी वीडियोस देखी हैं, लेकिन किसी का नहीं है इतना लंबा।
ठीक है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया, और दूसरा ड्रॉअर मैं आपको रैपिड दिखा देते हैं, आपका टाइम नहीं बर्बाद करेंगे। ये हमारा है दूसरा ड्रॉअर, जिसमें हमारे सारे ड्राई आइटम्स पड़ी हैं, कुछ रेडी टू ईट सामान है और ग्राइंडर वगैरह हो गए, ग्रॉसरी हो गई, सब कुछ इसके अंदर है।
हम्म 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 दाल चावल मसाले सब कुछ इसमें है। हम्म हम्म
इसको करते हैं बंद, इसको भी करते हैं बंद। उसके बाद अब आपको दिखाते हैं,
अब पहले दिखाते हैं आपको बेडरूम का सेटअप।
हाँ एक चीज और स्पेशल है, लाओ मेरे को दिखाओ, मेरे को दो इधर
हाँ। हम्म
भाई। ये देखो, ऑक्सीजन के लिए हम लोगों ने ये दो प्लांट्स लगाए हैं, ठीक है।
हम्म
ये ट्वेंटी फोर आवर आपको ऑक्सीजन देते हैं। These are not artificial plants, ठीक है, वो ऑक्सीजन नहीं दे सकते आपको।
real plants हैं।
ये रियल प्लांट्स हैं, ये चौबीस घंटे यानी दिन और रात दोनों में ही ऑक्सीजन डिलीवर करते हैं आपको, ठीक है।
हम्म
अब चलते हैं आगे। आगे मैं मतलब पैसेंजर सीट होती है जहां पर, वहां से आपको दिखाता हूं कि हम लोगों ने क्या नियोजन किया है।
हम्म
तो श्रीमती जी अभी आपको पहले जो बेड के ऊपर हमारा मतलब एंटर करना इस घर के अंदर, वो दिखाएंगी कि कितना इजी है।
हम्म
रुक जाओ एक मिनट, वहीं पे हॉल्ट करो, मैं वहां से दिखाता हूँ तुम चढ़ कैसे रही हो, कि कितना इजी है, बिल्कुल रियल दिखाना है, ठीक है।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
तो अभी यहाँ पे श्रीमती जी एंटर करेंगी। चलो श्रीमती जी आइए, एंटर करिए।
यहाँ उतारी हमने अपनी चप्पल।
तो यहाँ पे ये एंटर कर रही हैं और अब आप देख लो बिल्कुल आराम से एंटर हो गया है, कोई स्ट्रगल अगर आपको दिख रहा हो। ये देखो यहाँ पे अंदर बैठी है ये, शायद धूप है, पता नहीं तुम्हारा चेहरा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, ठीक है ना, अब दिख रहा है।
ये लो, अब दिख रहा है।
चलो अभी मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ, श्रीमती जी आपको लेट के दिखाएंगी बिल्कुल तसल्ली से। पहले तो हेडरूम दिखा दो भाई, हेडरूम की दिक्कत बड़ी हो रही थी ना, ठीक है।
ऑल राइट, देख लो भाई, मैं बिल्कुल आराम से बैठी हूँ।
तो अभी इनकी कमर एटलीस्ट बिल्कुल सीधी है ना, ठीक है।
हाँ
टच हो रहा है, बाल टच हो रहे हैं ऊपर से थोड़े थोड़े ना, हाँ हाँ ऊपर है अभी स्पेस, हाँ एक एक हाथ का डिफरेंस है, यानी आराम से हम इसके अंदर बैठना चाहे तो आराम से हम लोग बैठ सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली।
ये देखो, मैं अपने हर सिर के ऊपर हाथ फेरती हूँ, इनको ये डिफरेंस पता लग जाएगा। ये देखो, एक हाथ का स्पेस है, बैठ सकते।
अब जरा लेट के दिखाओ, फिर मैं तुम्हारा जो कहते हैं ना एक हेड के पीछे की सिचुएशन और इधर पैरों की तरफ की सिचुएशन दिखाऊंगा कि कितनी कंफर्टेबल है।
ऑल राइट, कितनी लंबा है।
हाँ ये टॉवल भी, टॉवल कह रहा हूँ, पिलो भी हम लोगों ने बनाए हैं, ये भी आपको दिखाते हैं अभी।
तो ये हमारे छोटे छोटे प्यारे प्यारे पिलोज हैं। पिलो
पहले तुम लेट के दिखाओ कितना कंफर्टेबल है। अब भाई देखो ऊपर इतना ज्यादा स्पेस है कि किसी को भी घबराहट तो नहीं महसूस होने वाली। ऊपर हाथ उठाओ ऊपर अपना, ये देखो इसका हाथ पूरा ऊपर उठ रहा है, तो आपको पता लग गया कि ऊपर अब हेडरूम कितना है।
बिल्कुल भी नहीं, ये लो
और पैर तुम्हारे कहाँ तक आ रहे हैं देखो, ठीक है, अभी भी यहाँ पे जगह बची हुई है और हमारे पैर यहाँ तक आ सकते हैं इस जगह तक, यानी कि छह फीट का बंदा आराम से लेट जाएगा।
बची हुई है। हम्म हम्म
और अभी मैं,
लेंथ हमने उतनी ही रखी है जितनी पहले थी, लेंथ पूरे बेड की उतनी ही है, सिक्स फीट।
हाँ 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 लेंथ उतनी ही है जैसे पहले थी हमारी।
अगर कोई चीज़ इसमें कॉम्प्रोमाइज़ हमने की है, that is इस कैबिनेट को बनाने के लिए वो जितनी स्पेस है, पहले वहाँ पे भी बेड होता था, बेड का गद्दा पूरा वहाँ तक था, बस उतनी स्पेस शॉर्ट हुई है।
हम्म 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 हम्म
That means कि आज से आपकी श्रीमती जी इस साइड सोएंगे और श्रीमान जी इस साइड सोएंगे।
हाँ हाँ नहीं ये इतना चौड़ा नहीं है खास, इससे कोई कुछ खास फर्क नहीं पड़ा। ये लोग हम लोगों ने पहले सोच समझ के बनाया था।
हाँ
अब तुम्हें दिखाता हूँ पीछे से कि अपना ये देखो, यहाँ से हम लोग एंटर करते हैं तो यहाँ से सीन कुछ ऐसा है, ये पीछे देख लो।
हम्म
और आगे वाली जो सीट्स हैं, ये चीज़ मेंशन करना बहुत ज़रूरी है, वो according to six point five वाली हाइट जिसकी भी होगी बंदे की, वो आराम से ड्राइव कर सकता है बोथ the seats.
हम्म हम्म हाँ,
दोनों सीट पे साढ़े छः फीट बंदे के बैठ सकते हैं इस हिसाब से हम लोगों ने, यानी कि जितनी फुल नहीं पूरी पीछे है, हाँ पूरी पीछे है, जितनी भी रेक्लाइन हो सकती है वो पूरी रेक्लाइन है।
सीट की कोई एडजस्टमेंट नहीं हुई, हमने इसको बिल्कुल पीछे मतलब आगे नहीं किया हुआ।
और उसके बाद
और the best part is रात के टाइम मैंने इनको सजेशन दिया है कि हमने ये दो टैबलेट्स लगाए हैं, ठीक है।
हाँ ये दो लगे हमारे टैबलेट्स, ये ट्वेल्व इंच की स्क्रीन है इनकी।
हाँ, तो मैंने कहा रात के टाइम जब हम खा पी के फ्री होंगे, सोने की तैयारी करेंगे, यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे तकिया, और आराम से हम नेटफ्लिक्स पे या हॉटस्टार डिज्नी पे मूवी एंजॉय करेंगे।
हाँ हाँ इधर से देखते हैं कैसा दिखता है सीन, यानी शाम को आप चिल मारना चाहते हो तो ये रही श्रीमती जी, और यहाँ से कुछ इस तरीके से आप अपने टैबलेट्स पे अपना एंटरटेनमेंट आराम से कर सकते हो।
देखो
और अब हम जाते हैं श्रीमती जी के नीचे जो बेड है उसके नीचे स्पेस हम लोगों ने किस तरीके से किस प्रकार से नियोजित किया है सब कुछ, वो दिखाते हैं आपको। और उम्मीद करते हैं कि जितने हम एक्साइटेड हैं इस सेटअप को लेके उतने ही आप एक्साइटेड होगे, और हर बंदा कोशिश करे स्पेशली इसके पास फॉर्च्यूनर है ना, मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ this setup is best. इससे अच्छा सेटअप नहीं बन सकता जो कंफर्टेबल हो, ये बात पक्की है।
हम्म
बाकी अगर आपने ऊंचा करना है, सिर्फ सामान भरना है, ऊपर रूफटॉप टेंट लगा रखा है, वो चीज़ और हो जाती है।
हम्म
हम लोग रूफटॉप टेंट के खिलाफ ही रहें, खिलाफ ही रहेंगे, क्योंकि जो अंदर सिक्योरिटी है वो ऊपर बाहर नहीं हो सकती, क्योंकि हम लोग जंगल में जाते हैं, जंगली जानवर भी होते हैं वहां पर।
हम्म वो बाहर नहीं है, क्योंकि हमें एक चीज पता है कि जितने मर्जी अच्छे मटेरियल का रूफटॉप टेंट हो, जो बड़े जानवर हैं, शिकारी हैं, जो कार्निवोरस हैं, जो मांस खाते हैं, वो कभी भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो किसी तरह का मटेरियल को फाड़ ना सके। वो फ्लैश फाड़ देते हैं, तो फिर वो मटेरियल फाड़ने में उनको कितनी देर लगेगी।
हाँ हाँ, एक मिनट नहीं लगेगा, वो तो खाली जिस चक्कर ही होता है, जिसके पास होता है वो वो तो अपने चीज़ की तारीफ ही करेगा।
उसकी तारीफ करता है, right, but security point of view से वो गलत है।
बेशक वो खुद गाड़ी के अंदर सोते हों, खुद गाड़ी के अंदर ही सोते हैं, वो रूफटॉप टेंट में नहीं सोते, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए रूफटॉप टेंट में सोया जाता है।
हाँ, टेंट लगाया गया। हाँ।
<laughs> तभी मैं आपको ये दिखाना चाहूंगा कि ये जो हमारा गद्दे हैं, इनके नीचे हम लोगों ने क्या सेटअप कर रखा है, जहां पर अभी श्रीमती जी विराजमान थी। तो पहले तो हम निकालते हैं अपने ये गद्दे, इनको करते हैं पीछे, उसके बाद आपको समझ में आएगा कि इसमें स्पेशल क्या है। ठीक है, अब ज़्यादातर आपने यूट्यूबर्स है, जो अपने यूट्यूबर्स कहूँगा मैं उनको, जिनके पास camping सेटअप्स हैं, कोई कंट्रोवर्शियल शब्द नहीं यूज़ किया मैंने, तो उनका जो सेटअप है, मैंने भी उस पर बहुत दिमाग लगाया, उनसे भी मुझे हेल्प मिली है कि इनसे क्या कमी रहेगी जिसको मैं पूरा कर पाऊँ। तो वो जब भी बेड सेटअप लगाते थे अपना, यानी पूरा बेड बनाते थे, वैसे तो नीचे सीट्स होती थी, उसके ऊपर जब पूरा बेड बनाते थे तो ये जो प्लाई होती थी, ये जैसे ये वाली है, ये पीछे फोल्ड होती थी, दो या तीन फोल्ड होते थे, फिर हर बार उनको वो चीज़ें फोल्ड कर करके रखनी पड़ती थी आगे फ्लैट बेड बनाने के लिए।
हम्म
हमारे साथ ऐसा कुछ नहीं है, हम लोगों ने कुछ भी मतलब खोलना नहीं है या कुछ लगाना नहीं है, सीधा सिंपल सा बात है। ये दिख रहा है आपको, जब आपने बैठना है इसको ऐसे कर लो,
<laughs> सरप्राइज।
नीचे आपके यहाँ पर तीन पर्सन बैठने के लिए जगह है, ठीक है, और इसको एज अ बैक रेस्ट आप यूज कर सकते हो। इसके नीचे एक और ढक्कन है, श्रीमती जरा दिखाएं इसको, एक और ढक्कन है इसके नीचे जो कि है हमारा स्टोरेज। यहाँ अभी बर्तन पड़े हुए हैं,
और एक स्पेस अभी खाली है जहाँ पे जहाँ पे हम सोच रहे हैं कि हम अपना रॉ मटेरियल रखेंगे, खाने पीने का सामान।
एक स्पेस अभी, ठीक है। और मजबूती के लिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक बार, आप जरा क्लोजअप दिखाओ, ये लकड़ी जो है कितनी मोटी है, एक बार ये चीज दिखा दो आप, ठीक है।
हम्म
और अभी आप थोड़ा पीछे से दिखाना, ये जो साइड पॉकेट्स आप देख रहे हो साइड पर, ठीक है, ये मेरे हिसाब से बारह बारह इंच की होगी ये मुश्किल से।
ये वाली।
ये बनाने का मकसद ये है कि जब ये प्लाई ऐसे गिरती है तो इस प्लाई को पूरी एज टू एज सपोर्ट मिल पाए, इसलिए ये बनी हुई है, ठीक है।
हम्म
अभी मैं इसको करता हूँ बंद। यहाँ तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर तीन पैसेंजर्स अगर हम लोगों ने बिठाने हैं तो आराम से बैठ सकते हैं। इसको करते हैं अभी बंद।
ये हो गया बंद, कोई झंझट नहीं है, ये हरदम ऐसे रह सकता है, इसी के ऊपर आपने बैठना है। अगर आप ऐसे बैक रेस्ट लगाना चाहते हो तो इसको खोल दो, अदरवाइज आप इसके ऊपर भी तीन तीन छोड़ो चार बंदे बैठ सकते हो। तो क्योंकि वो जो सीट्स थी हमारी वो बकेट टाइप सीट्स होती है ना, उनमें बंदा थोड़ा तीन मुश्किल से बैठते हैं, इस पे चार बंदे खुले बैठ जाएंगे।
सो, अब आप लोग ये सोच रहे होगे कि ये तो बैक बन गया, ठीक है, ये वाला जो हमने उठाया ये बैक बन गया, लेकिन अब किसी ने पैर नीचे लटका के बैठना हो तो वो कैसे बैठेगा?
हाँ ये बात सही है, ये बहुत पॉइंट की बात है कि यहाँ पे जो लेग रूम होता है पैसेंजर के लिए वो तो आपने छोड़ा ही नहीं, वो बंदा कैसे बैठेगा।
हम्म हम्म हाँ,
तो उसका नियोजन क्या किया है वो श्रीमती जी जरा डिटेल से समझाओ।
उसका नियोजन हमारा ये है कि ये जो दो बॉक्सेस हैं ये सिर्फ पहले वाले रिमूवेबल है, तो हम क्या करेंगे, जब किसी ने इसको एक्सेस करना है तो हम इसको निकाल सकते हैं या इसको आगे खिसका सकते हैं।
ये बॉक्सेस रिमूवेबल हैं, ये देखिए। अब आप ये देख लो, वो सीट देख रहे हो आप, इनकी हमने इस हिसाब से चौड़ाई रखी है, ये जो है नीचे चला जाएगा और वो दोनों बाहर निकल जाएंगे।
हम्म हम्म हाँ, तो ये हमने बाहर निकाला,
करके दिखा देते हैं ना, ये वाला पकड़ना, ये वाला मैं करता हूँ,
मैं करती हूँ, कोई बात नहीं,
ये निकल गया, इधर वाला तो मुझे करना पड़ेगा,
ठीक है, एक ही निकल, राइट उधर वाला आपको ही करना पड़ेगा।
ठीक है। तो इसको आप थोड़ा सा आगे लेके जाओ, ठीक है। ये ये देखो भाई,
ये हो गया हमारा ऊपर।
अभी इसको मैं निकालता हूँ पहले।
हम्म
अभी ये देखो, ये एक रहने दो, ये कि यहीं पर रहने दो। अब मैं आपको अपनी एंट्री दिखाता हूँ। आप यहाँ पर आते हो, ये देखिए, लो भाई, ये हो गई अपनी एंट्री, ठीक है। और मैं एडल्ट हूँ पूरा, कोई शक तो नहीं है किसी को?
<laughs> नहीं, तुमको तो पता नहीं,
नहीं, मैं अभी थोड़ा अपने आप को समझता हूँ ना, तो कभी कभी बच्चे वाली हरकत कर देते हैं हम।
बच्चे समझते हो। हाँ।
तो अभी फाइव एट हाइट है मेरी, तो आप ये देख लो, इतना ऊंचा करने के बावजूद भी मेरा सिर आराम से आ रहा है यहाँ पर।
हम्म
तो यहाँ पर लेग रूम देख लो, आपके सामने पूरा ग्राउंड का ग्राउंड पड़ा है, और ये बॉक्स है, ये नीचे चला जाएगा, इसके ऊपर ये चीज़ आ जाती है हमारी जो नीचे लटक रही है।
हम्म हम्म
यानी हमारे पास दो तीन फोल्ड वाली कोई भी प्लाई नहीं है कि दो दो तीन तीन फोल्ड पड़े हैं, ये उठाओ, यानी कोई चीज़ उठानी है उसको हटाओ फिर लिटाओ, वो वाला कोई झंझट नहीं है, सारा हम लोगों ने ख़त्म कर दिया
हम्म हम्म मैक्सिमम जो चीज़ हमें करनी पड़ेगी ड्यूरिंग, मतलब हम जब ट्रैवल कर रहे हैं, हमने camping करनी है, रुक के इस बॉक्स से चीज़ें एक्सेस करनी है, तो मैक्सिमम हमें पूरा सेटअप हम बिछा के जा सकते हैं, सिर्फ गद्दे उठा करके पीछे रखने हैं, that's it, और कुछ नहीं करना।
बस। यानी कि दो, सिर्फ दो पीस, मतलब कितना, आधा पीस कितना होगा, तीन बाई तीन का होगा,
दो पीस है, whatever the measurement is, दो छोटे हल्के से,
वो हटाने हैं, बाकी सब कुछ वैसे का वैसा।
that's it,
यानी कि हम लोग बेड तैयार करके घर से निकल सकते हैं, हम लोगों को जाकर ऑन the spot bed तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
right, कोई ज़रूरत नहीं है।
तो भाई उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा सेटअप बहुत पसंद आया होगा। जिस हिसाब से हम लोगों ने ये किचन ड्रॉर्स और जो भी आपको दिखाया ग्रॉसरी का सामान, और वो हमारा छोटू सा सिलेंडर पड़ा है, और ये एक चीज़ स्पेशल जो हमने बनाई है, बेड साइड अरेंजमेंट किया है। और सबसे सुपर स्पेशलिटी ये है, ये बिल्कुल मेरे को ऐसा लुक दे रहा है जैसे कोई मल्टीप्लेक्स नहीं, कोई स्क्रीन लगी है अंदर ना, ऐसा नहीं दे रहा है जैसे कोई लग्जरी, कई लोगों ने अपने घर के अंदर वो थिएटर बना रखा होता है, उस टाइप का लग रहा है।
<laughs> हाँ सही बात, थिएटर सा बना रखा था, राइट।
और सबसे बड़ी बात है कि ये जो कलर है ना, ये कलर बड़ा पसंद आया मुझको।
हम्म और एक चीज और हम यहाँ मेंशन करेंगे, जिस चीज पे हम हमेशा फोर्स करते हैं, जोर डालते हैं, is do it yourself, ठीक है।
हाँ
तो do it yourself यहाँ पे क्या है, ये जो गद्दे हैं, इनका जो कवर है वो चौधरी जी की श्रीमती ने अपने हाथों से सिला है।
हाँ, वो तो पहले जो पहले था उसमें भी तुम्ही ने बनाए थे सारे, ठीक है।
हाँ, तो ये भी मैंने अपने हाथों से सिला है। It's not that कि भाई हम लोग ठीक है पैसे हैं टेलर को दिए आ गया बन के सामान, लेकिन हमने हमेशा जोर लगाया है।
अपने हाथ से जो चीज़ करता है ना बंदे का एक जो पैशन होता है ना,
जो खुशी होती है ना, खुशी होती है उसके बाद वो चीज लुक जो दिखती है आपको,
नहीं अपनी जो मेहनत आंखों के सामने जब दिखती है तो ज़्यादा खुशी होती है।
ज्यादा खुशी होती है।
रेडीमेड ले लो उसमें इतनी खुशी नहीं होती, ठीक है।
हाँ
तो उम्मीद करते हैं आपको ये vlog बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि हम लोग तो बहुत एक्साइटेड थे।
हम्म
हम लोग पिछले तीन चार दिन से इसी के पीछे लगे हुए थे। दिन रात हम लोगों ने रात के ग्यारह ग्यारह बजे तक लाइटें जलवा जलवा के, मच्छर भी हो गया, आजकल गर्मी है, हम लोगों को मच्छर भी काटते थे, फिर भी हम लोगों ने कहा कारपेंटर को अपने घर बिठा के रोटी खिलाई, सब कुछ किया, उसको जाने नहीं दिया कि भाई हमारा ये सेटअप तू जल्दी से जल्दी तैयार कर दे।
<laughs> हम्म
और बहुत अच्छा ब्यूटीफुल सेटअप तैयार हुआ है। एक बार जाके उसको भी दिखाएंगे क्योंकि उसने रॉ देख रखा था। एक बार जिसने चीज़ बनाई है, हेल्प की है हमारी, उसको भी एक बार बिल्कुल ऐसा वेल फर्निश्ड जिसे कहते हैं ना वो हो गया, उसको भी दिखाएंगे एक बार, उसको भी थोड़ी खुशी होगी क्योंकि उसने भी शायद पहली बार बनाई थी ये चीज़।
उसको भी खाली था पहले, अब भरा हुआ बिल्कुल खा... हाँ हाँ हम्म
तो इसी के साथ
हम उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का ये वीडियो, आज का हमारा नया सेटअप बहुत पसंद आया होगा। और आया है तो to all those who wants to do camping on Toyota Fortuner can copy our setup, no problem, कोई कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं भेजेंगे हम।
सो गाइज I hope कि आपको हमारा सेटअप बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा सेटअप पसंद आया तो प्लीज़ do like, share और Subscribe.
And subscribe the channel.
मेरे को यही भूल जाता है, इसीलिए शायद लोग सब्सक्राइब नहीं करते ना, करो।
हाँ right. So don't forget to like the video, don't forget to subscribe the channel और शेयर करो, लोगों को आइडियाज़ दो जो फेलो कैंपर्स हैं या फिर जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, camping करना चाहते हैं, उनको भी हेल्प मिल जाएगी, आइडियाज़ मिल जाते हैं सेटअप से। एक दूसरे की हेल्प से ही हम अच्छी camping कर सकते हैं, मतलब camping के जरिए अपने देश की तरक्की कर सकते हैं हम। In other words, no controversy here. So that's it guys, see you in the next video. जल्दी हम नई camping पे जा रहे हैं, निकल रहे हैं और आपको भी साथ के साथ अपडेट देते रहेंगे। Love you, bye bye.